Hello students, welcome back to our YouTube channel the Rays Institute. Students, हम क्या पढ़ रहे थे? हम पढ़ रहे थे अपनी class 10th के HISTORY का पहला chapter the rise of nationalism in Europe. बच्चों, प्रीवियस video में हम लोगों ने देखा था कि कैसे 1848, फरवरी 1848 में एक और रिवॉल्ट आता है जो फ्रांस का पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वही चेंज कर देता है। क्या था बच्चों, हम लोगों ने प्रीवियस video में पढ़ा था hunger, hardship and popular revolt. ठीक है, इसमें क्या देखा था बच्चों कि जो भी हमारे पुअर पीजेंट्स वगैरह थे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई थी। उसके बाद 1830 में, उसके बाद क्या हो रहा था कि जो पुअर पीजेंट्स थे उनकी स्थिति और अभी भी खराब ही थी। तो वो लोग हंगर को फेस कर रहे थे, हार्डशिप को फेस कर रहे थे, और एक टाइम ऐसा आया कि वो इन सभी चीज़ों को फेस करते करते इतने ज़्यादा परेशान हो गए कि उनका पेशेंस खो दिया उन्होंने, और उसके बाद उन्होंने रिवॉल्ट किया, और रिवॉल्ट जब उन्होंने किया तो पूरे के पूरे फ्रांस का क्या हो गया, तख्ता पलट हो गया। तो फरवरी 1848 में जो हमारा फ्रांस था वो क्या बन जाता है, एक रिपब्लिक नेशन के तौर पे बन जाता है। ठीक है, इमरजेंस में आता है, ठीक है, एग्जिस्टेंस में आता है। तो यहाँ तक बच्चों हम लोगों ने अपनी प्रीवियस video में चीज़ों को देखा था। अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एज ऑफ रेवोल्यूशंस पढ़ रहे हैं। ठीक है बच्चों, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एज ऑफ रेवोल्यूशन को पढ़ रहे हैं, जिसमें लगातार एक लड़ी लगी हुई है किसकी, रेवोल्यूशंस की। ठीक है, जब बच्चों 1813 में फ्रांस में रेवोल्यूशन आया तो उसके बाद हमने देखा कि बेल्जियम अपने आप को आज़ाद करा लिया, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस को देखा, उसके बाद फिर हमने देखा कि फ्रांस में दोबारा क्या आता है, रेवोल्यूशन आता है, और उसके बाद जब फ्रांस में रेवोल्यूशन आता है तो जाहिर सी बात है उसको देख करके बाकी जगहों पर भी रेवोल्यूशन आएगा। तो आज की video में हम लोग यही पढ़ने वाले हैं, अ, 1848 का रेवोल्यूशन जो किसने किया था, लिबरल्स ने किया था। किसने किया था बच्चों, लिबरल्स ने किया था। तो आज का जो बच्चों हमारा ब्रॉड टॉपिक है किसके अंदर, एज ऑफ रेवोल्यूशन के अंदर, वो है द revolution of the liberals. क्या है, 1848 द revolution of the liberals, कि 1848 का लिबरल्स का जो रेवोल्यूशन था उसको आज की video में हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए बच्चों बिना किसी देरी के हम अपने उस टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो बच्चों क्या था कि देखा हम लोगों ने कि फ्रांस में जो भी अभी चेंजिंग हुई थी, रिपब्लिक फ्रांस बना था, तो उसमें मेन रोल किसका था, आर्टिसंस, ठीक है, आर्टिसंस का था, आपके वर्कर्स का था, पीजेंट्स का था। ठीक है, ये लोग हंगर और हार्डशिप से परेशान थे। ठीक है, उस परेशानी की वजह से इन्होंने अपना पेशेंस खोया और इन्होंने रिवॉल्ट किया, जिसका इंपैक्ट क्या निकला, आउटकम क्या निकला, आउटकम ये निकला कि फ्रांस एक रिपब्लिक कंट्री बन गया। तो उसी तरीके से क्या हुआ कि पीजेंट्स तो हार्डशिप हंगर को फेस करते हुए उन्होंने रिवॉल्ट किया, लेकिन उसमें भी कुछ लिबरल्स थे, ठीक है, जो लिबरल्स थे वह अपनी सोच की वजह से उन्होंने रिवॉल्ट किया। क्या पढ़ने वाले हम लोग? द revolt of the liberals. तो लिबरल्स ने क्यों रिवॉल्ट किया, किसको लेकर के रिवॉल्ट किया, अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले। अब बच्चों के मन में आ रहा हो कि सर फ्रांस तो रिपब्लिक हो गया, अब ये लिबरल्स का क्यों रिवॉल्ट? ठीक है बच्चों, देखो फ्रांस में रिवॉल्ट हुआ, पीजेंट्स ने किया, लेकिन अभी भी कुछ यूरोपियन कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर अभी भी नेशन जैसा कोई कंसेप्ट नहीं है। तो ये वहां के लिबरल्स ने जो भी रेवोल्यूशन किया है उसके बारे में हम लोग यहाँ पढ़ने वाले हैं। तो वो क्या है, 1848 में वहां पर भी आता है फ्रांस, जैसे कि हम लोगों ने ड्यूक मेटरनिख का एक बहुत ही प्यारा क्या है कोटेशन पड़ा हुआ है, when France sneezes rest of Europe catches cold. तो फ्रांस में 1848 में रेवोल्यूशन आया, तो उसको देख करके उसके पैरेलल में क्या हुआ, बाकी के यूरोप के जो भी नेशंस थे वहां पर भी क्या आता है, रेवोल्यूशन की एक लहर आती है। तो क्या था, देखते हैं हमारी एनसीईआरटी क्या कहती है। Parallel to the revolt of the poor, unemployed and starving peasants and worker in many European countries in the year 1848, a revolution led by the educated middle class was underway. क्या हुआ था कि जब देखा गया कि पैरेलली क्या हुआ, जब फ्रांस में पीजेंट्स ने रिवॉल्ट किया था, उन्हीं को पैरेलल देख करके क्या किया, लिबरल्स ने भी अपनी आइडियोलॉजी के वजह से उन्होंने क्या किया, रिवॉल्ट किया। देखो बच्चों यहाँ क्लियरिटी को लेकर समझना क्या था, फ्रांस में रेवोल्यूशन क्यों आया 1848 में, क्योंकि जो पीजेंट्स थे वो हंगर से वो हार्डशिप को फेस कर रहे थे, लेकिन लिबरल्स इन इस तरह की किसी भी चीज़ों को फेस नहीं कर रहे थे। वो अपनी आइडियोलॉजी लिबरलिज्म की वजह से उन्होंने रिवॉल्ट किया। ठीक है, आइडियोलॉजी क्या थी उनकी, उनको लिबरलिज्म हम लोग कहते हैं, तो उनकी आइडियोलॉजी क्या थी कि गवर्नमेंट बाय कंसर्ट होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, एक पार्लियामेंट होनी चाहिए, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे राजा को राज करना चाहिए, प्लस सभी को इक्वल राइट्स होने चाहिए। ये उनकी आइडियोलॉजी थी। और यही आइडियोलॉजी जब कंजर्वेटिव रिजीम रिस्टोर होती है तो वो लिबरल्स कहीं ना कहीं दब जाते हैं, तो उनकी आइडियोलॉजी जो थी वो कहीं ना कहीं दब गई, उनकी मांग पूरी नहीं हो रही थी। तो इसी मांग को देख करके जब उन्होंने देखा कि फ्रांस में पीजेंट्स जब रिवॉल्ट कर सकते हैं तो हम रिवॉल्ट क्यों नहीं कर सकते अपनी, तो उनकी जो सोच थी वो उन्हें कौन रही थी कि तुम भी रिवॉल्ट करो, तुम्हें भी एक नेशन बनाना चाहिए। ठीक बच्चों, तो आई बात समझ में। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, 1848 में रिवॉल्ट किया, ठीक है, जो किसके लीडरशिप में हुआ था, एजुकेटेड मिडिल क्लास। आई बात समझ में। अब आगे क्या है आपका, आगे है कि event of February 1848 in France had brought about the abdication of the monarch and a republic based on universal male suffrage had been proclaimed. ठीक है, अब क्या हुआ था कि 1848 फरवरी में जब फ्रांस में रिवॉल्ट आया था तो उसमें हम लोगों ने देखा कि जितने भी 21 इयर्स के मेल्स थे उन्हें क्या मिल गया था, वोटिंग राइट वगैरह मिल गई थी। अब फ्रांस क्या हो गया था, एक रिपब्लिक नेशन बन गया था, ठीक है। उसी को देखते हुए क्या हुआ, in other parts of Europe where independent nation states did not yet exist. और यूरोप के और भी जो पार्ट्स थे वहाँ पे नेशन स्टेट जैसा कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं करता था, like such as Germany, Italy, Poland, Austro Hungary empire. Men and women of the liberal middle class combined their demand for constitutional, uh, constitutionalism with nation unification. अब क्या हुआ था कि ये बाकी के यूरोप के जो German, Italy, Poland, Austro Hungary empire जो थे, ये पहले इस तरीके के कोई नेशन एग्जिस्टेंस में नहीं थे। तो हुआ क्या कि जब उन्होंने फ्रांस में देखा कि इस तरीके का रेवोल्यूशन आ रहा, तो उनसे इंस्पायर होकर के फ्रांस के, और सॉरी, इन अदर पार्ट्स जो यूरोप के थे वहाँ के नेशंस के जो भी मेंस और वुमेन्स थे, जो एजुकेटेड मिडिल क्लास से बिलोंग करते थे, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे राजा को बांधने की कोशिश की। उनके मन में आया कि हमें भी अपने देश को क्या करना चाहिए, यूनिफाइड करना चाहिए। अब इसी बात को लेकर के वो लोग क्या करते हैं, they took advantage of the growing popular unrest to push their demand of the certain of the nation state on parliament principle. और वो चाहते थे कि पार्लियामेंट बने, ठीक है, और जो भी मोनार्क है वो कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे काम करे। वो भगाना नहीं चाहते थे उनको, उनका कहना था कि चलो अभी धीरे-धीरे हटाएँगे, लेकिन पहले कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे हम क्या करते हैं, राजा को काम कराते हैं। तो आप कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट प्रिंसिपल चाहते थे, पार्लियामेंट का सिद्धांत हो जिसमें क्या होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए था, freedom of press and freedom of association. क्या फ्रीडम ऑफ प्रेस मतलब बोलने का अधिकार होना चाहिए, कुछ भी छापने का अधिकार होना चाहिए, कुछ भी करने का अधिकार होना चाहिए। तो ये सारी जो सोच थी उनकी, वो लिबरल्स को क्या कर रही थी, कौन रही थी। तो ये तो लिबरल्स का रेवोल्यूशन की बात हो गई। अब ये रेवोल्यूशन हुआ कहाँ, तो एग्जैक्टली हम लोग इस लिबरल रेवोल्यूशन को, ठीक है, लिबरल्स ने जो रेवोल्यूशन किया है वो उसका कंसेप्ट हम लोग जर्मनी के केस में पढ़ेंगे। तो आपके एनसीईआरटी में दिया गया है, in the German region a large number of political association whose member were middle class professional businessman and prosperous artisans came together in the city of Frankfurt and decide to vote for an all German nation assembly. अब क्या हुआ था कि जितने भी एजुकेटेड मिडिल क्लास थे, कहाँ के, जर्मनी के बिजनेसमैन, प्रोफेशनल जो प्रॉस्परस थे, उन्होंने एक डिसाइड किया कि हम लोग क्या करेंगे, एक ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाएँगे। इसके लिए वो कहाँ पे पहुंचे, फ्रैंकफर्ट सिटी में वो लोग सभी लोग मिलते हैं ऑन एट मई, एट मई 1848। कहाँ पे, 1848 में, ए, 8 मई 1848 में वो लोग क्या होते हैं, मिलते हैं कहाँ पे, फ्रैंकफर्ट में। क्या बनाने के लिए, ऑल जर्मन असेंबली को बनाने के लिए। 831 elected representative march in a festival procession to the take their place in the Frankfurt parliament convened in the church of Saint Paul. अब वहां पे क्या हुआ कि जितने भी लोगों ने मिला था सभी लिबरल्स ने अपनी अपनी बातों को रखा, जिसमें से 831 पीपल्स क्या होकर के इलेक्ट होकर के आते हैं कहाँ पे, सेंट पाउल चर्च में। कहाँ पे बात बच्चों ये असेंबली बनाई गई, सेंट पाउल चर्च में, जो फ्रैंकफर्ट सिटी में है। वहाँ पे जितने भी मिडिल क्लास के लोग थे वो क्या होते हैं, वहाँ पे मिलते हैं, वहाँ पे वोटिंग होती है और वोटिंग में 831 पीपल क्या होते हैं, आ, कह सकते हो कि एक नेशनल असेंबली को बनाते हैं। आगे क्या होता है, they drafted a constitution for a German nation to be headed by a monarchy subject to a parliament. और वो क्या, उन्होंने क्या किया था, एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, उस कॉन्स्टिट्यूशन से वो क्या करना चाहते थे कि मोनार्क को उस कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे काम कराना चाहते थे। तो ये सारी चीज़ें बात हो गई बच्चों कॉन्स्टिट्यूशन की कि जर्मनी के लोगों ने क्या हुआ, सेंट पाउल फ्रैंकफर्ट सिटी के च-, सेंट पाउल चर्च में इकट्ठा हुए, वहाँ पे उन्होंने वोटिंग की, वोटिंग में उन्होंने 831 पीपल को इलेक्ट किया और सभी ने एक ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को बनाया और वहाँ से वो लोगों ने एक कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया। अब इसका आउटकम क्या निकलता है बच्चों, ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसके बाद आउटकम क्या निकलता है, आउटकम क्या निकलता है, when the deputies offered the crown on these terms to the Frederick William fourth king of Prussia. अब क्या था बच्चों, जैसे मैंने बताया आपको कि जर्मनी जैसा कोई नेशन एग्जिस्टेंस में नहीं था, वहां पे सबसे बड़ा क्या था, एक पर्शियन एम्पायर था, पर्शियन एम्पायर था और बाकी के भी जो पैचवर्क्स थे उनको रिफ्लेक्ट कौन करता था, पर्शियन एम्पायर। मतलब एक तरीके से आप समझ सकते हो पूरी जर्मनी है, उस पूरी जर्मनी के सबसे ब्रॉड हिस्से पे पर्शियन एम्पायर का कब्जा था और बाकी जगहों पे छोटे-छोटे रूलर्स थे, उन रूलर्स को रिफ्लेक्ट कौन करता था, पर्शियन एम्पायर करता था। तो उस पर्शियन एम्पायर का उस समय राजा कौन था, Frederick William fourth, king of Prussia. Persian empire था तो इसलिए वहां पे पर्शिया था। He rejected it and joined the monarch to oppose the elected assembly. और जो लोग थे असेंबली के, वो लोग आए थे मोनार्क के पास कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे काम कीजिए, उन्होंने अपनी बातों को रखा। लेकिन जो मोनार्क था फ्रेडरिक विलियम फोर्थ, उसने उनकी बातों को रिजेक्ट कर दिया और उन्हें कहा गेट आउट, भाग जाओ यहाँ से, ठीक है। आगे क्या होता है, while the opposition of the aristocracy and military, और उन सभी ऑल नेशनल असेंबली को अपोज किसने किया, तो एरिस्टोक्रेसी, जो एरिस्टोक्रेट्स थे उन्होंने अपोज किया। क्यों अपोज करेंगे भाई, अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे बंद हो जाएंगे तो उनके जो प्रिविलेजेस थे वो भी खत्म हो जाएंगे, तो इसलिए एरिस्टोक्रेट्स तो अपोज करेंगे ही। साथ में मिलिट्री ने भी अपोज किया। मिलिट्री ने क्यों अपोज किया भाई, मिलिट्री जो है वो किसके अंडर में है, राजा के, यानी फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के अंडर में है। तो फ्रेडरिक विलियम फोर्थ जैसा चाहेगा वैसा मिलिट्री को भी करना पड़ेगा, तो इसीलिए ऑल नेशनल असेंबली को अपोज किसने किया, आपकी मिलिट्री ने भी अपोज किया। आगे क्या था, the social basis of parliament eroded, the parliament was dominated by the middle classes who resistance the demand of worker, artisans and consequently lost their support. और क्या था देखिए, अब ये ऑल नेशनल असेंबली जो बनी थी वो किसकी बनी थी, सारे के सारे आपके मिडिल क्लास के लोगों द्वारा बनी थी, जिसमें क्या था, जो पीजेंट्स थे, जो लेस प्रॉस्परस लोग थे, उनकी डिमांड्स इंक्लूड ही नहीं थी। तो एक जो ब्रॉड सपोर्ट था लेस प्रॉस्परस लोगों का, वो भी इस नेशनल असेंबली को नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से जो नेशनल असेंबली चाहता था वो कंप्लीट नहीं हो पाया। आगे क्या है, headed by the monarchy subject to be, uh, सॉरी क्या था, support. In the end troops were called and the assembly was forced to disbanded. और क्या हुआ कि सारे मोनार्कों के साथ मिलकर के विलियम, अ, फ्रेडरिक विलियम फोर्थ ने क्या किया, इंड करा दिया ट्रूप्स को भेज करके नेस-, ऑल नेशनल असेंबली को। ठीक बच्चों, यहाँ तक आई होप आपको कहानी समझ में आई होगी। पूरी कहानी को एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। क्या था, पीज-, फ्रांस में पीजेंट्स ने रेवोल्यूशन किया 1848 में, उसी के पैरेलल लिबरल्स ने भी क्या किया, रेवोल्यूशन किया अपनी आइडियोलॉजी की वजह से। क्यों? क्योंकि वो चाहते थे कि गवर्नमेंट बाय कंसेंट हो, कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे मोनार्की चले, ठीक है, इक्वल राइट्स हो सभी के। तो इसी बात उन-, वो ये बातें उनको कौन रही थी और इसी को लेकर के उन्होंने क्या किया था, रिवॉल्ट किया था। तो ये पर्टिकुलर रिवॉल्ट हम किसके फे-, बिहाफ पे पढ़ेंगे, जर्मनी के बिहाफ में पढ़ेंगे। ठीक है, जर्मनी के बिहाफ में पढ़ेंगे तो जर्मनी में हम लोगों ने देखा कि जितने भी, अ, अ, प्रॉस्परस लोग थे उनके मन में आया कि हमारा भी एक नेशन होना चाहिए, ठीक है, हमारा भी एक नेशन कंट्री होनी चाहिए। इसके लिए सभी के सभी जो, अ, मिडिल एजुकेटेड मिडिल क्लास के लोग थे वो फ्रैंकफर्ट सिटी में सेंट पाउल चर्च में इकट्ठा होते हैं। वहाँ पे वो एक ऑल नेशनल, ठीक है, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को, अ, कह सकते हो कि फॉर्म्ड करते हैं, जिसमें 831 पीपल इलेक्टेड होते हैं और वो मार्च लेकर के किसके पास जाते हैं, पर्शियन एम्पायर के किंग फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के पास जाते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन की बात रखते हैं कि अब आप कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे काम कीजिए, जर्मनी करके एक नेशन होना चाहिए। ठीक है, तो उसकी बात को क्या किया फ्रेडरिक विलियम फोर्थ ने, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली की बात को क्या किया, रिजेक्ट किया और ट्रूप्स वगैरह को भेज करके उसको पूरी तरीके से ख़त्म करा दिया। और नेशनल असेंबली के ख़त्म होने के पीछे सपोर्ट ना मिलने के पीछे काफ़ी रीजंस थे। एरिस्टोक्रेट्स जो थे उन्होंने अपोज किया, मिलिट्री ने अपोज किया, एक ब्रॉड सपोर्ट जो चाहिए था, एक मास सपोर्ट जो चाहिए था जिसमें लेस प्रॉस्परस लोगों का था, वो भी उनको नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से ऑल नेशनल जर्मन असेंबली जो थी, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली जो थी, उसकी जो भी चीज़ बातें थी वो फुलफिल नहीं हो पाई। ठीक बच्चों, अब तो ये तो हो गई पीजेंट्स का सपोर्ट नहीं मिला। इसके साथ साथ और क्या था, इसके साथ साथ देखा जाए तो वुमेन्स का जो सपोर्ट था वो भी उस उतना नहीं मिल पाया ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को। ऐसा क्यों? तो इसमें आप देखते हैं कि ये जो मुद्दा था ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल मुद्दा था। ठीक है, कंट्रोवर्शियल मुद्दा का मतलब क्या है कि वुमेन्स जो थी हर चीज़ में वो पार्टिसिपेट करती थी, बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट करती थी, लेकिन कहीं पर भी उनको वो राइट्स नहीं मिले थे। आप फ्रांस के केस में भी आप देखोगे, देखोगे तो फ्रांस में भी, भी वुमेन्स ने बा-, काफ़ी बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया था, लेकिन इंड में क्या हुआ, केवल मेंस को ही वोटिंग राइट दी गई, बाकी वुमेन्स को किसी को भी वोटिंग राइट नहीं मिली थी। तो ये कंट्रोवर्शियल मुद्दा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जर्मनी के केस में भी यही हुआ। The issue, issue of extending political rights to the women was the controversial. ठीक है, कंट्रोवर्शियल एक मुद्दा रहा है, वोटिंग राइट्स देना, पॉलिटिकल राइट्स देना किनको, वुमेन्स को।
One within the liberal movement in which large number of women had participated actively over the year. Women had formed their own political association, founded newspaper and taken part in political meeting and demonstrating. Despite this, they were denied suffrage right during the election of the assembly. अब क्या हो रहा था कि जो वुमेन्स हुआ करती थी वो क्या करती थी, अपना न्यूज़पेपर, अपनी मीटिंग, अपना एक असेंबली उन्होंने बनाया था ताकि वो रिवॉल्ट में सपोर्ट कर सके, लेकिन उनको कहीं पर, मतलब इतना करने के बावजूद भी उन्हें कहीं पर भी कोई भी राइट्स नहीं मिल रहे थे। When the Frankfurt Parliament convened in the Church of Saint Paul, women were attempted only observed to stand in the visitor gallery. जब सेंट पॉल चर्च में वुमेन्स गई थी तो वहाँ पर भी उनको कोई वोटिंग राइट वगैरह नहीं मिली, उनको विजिटर गैलरी में केवल ऑब्जर्व करने के लिए बैठा दिया गया कि, कि अगर हम जीतते हैं तो तालियाँ बजाइएगा, हारते हैं तो मुंह बना के चले आइएगा। तो वुमेन्स क्या कर रही थी, बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रही थी, मार खाना है, आगे आना है, रिवॉल्ट करना है, न्यूज़पेपर में प्रिंट करना है, जितनी भी चीज़ें थी वो सारी चीज़ें वो कर रही थी, लेकिन उनको कहीं पर भी राइट्स नहीं मिल पा रहे थे। ठीक है, और क्या है, through conservative force were able to suppress liberal movement. और इसी वजह से जो कंजर्वेटिव्स थे उन्होंने सप्रेस करने में, वो लिबरल्स के मूवमेंट को सप्रेस करने में क्या होते हैं, काफ़ी हद तक क्या कर सकते हो कि कामयाब होते हैं। ठीक बच्चों, तो ये कहानी थी कि वुमेन्स इतना बढ़ चढ़ के काम करे थे, तो वुमेन्स का भी बहुत बड़ा सपोर्ट ना मिलने की वजह से जो लिबरल्स का ये जो मूवमेंट था जर्मनी का, वो बिल्कुल से ख़राब हो जाता है, वो कहीं पर भी इफेक्टिव नहीं होता। तो देखा जाए बच्चों तो लिबरल्स का ये जो मूवमेंट था, अगर इस तरीके से देखा जाए कि फ्रेडरिक विलियम फोर्थ ने ख़त्म कर दिया, ठीक है, तो यहाँ भी देखा जाए कि जो इनका मूवमेंट था रिवॉल्ट का, वो कह सकते हो कि अच्छा नहीं गया। ठीक है, फ्रांस में देखा जाए तो जितनी बार भी रिवॉल्ट हुए हैं वो पॉइंट लेकर के आए, यानी पास होकर के आए, लेकिन जर्मनी पहली बार ही अटेम्प्ट करता है, पहली बार में वो क्या होता है, फेल हो जाता है। तो क्या अब फेल ही माना जाए, इसका कुछ इंपैक्ट पड़ा? तो हाँ बच्चों, इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के ऊपर। तो उस आउटकम को, इंपैक्ट को हम लोग देख लेते हैं क्या है। In 1848 they could not restore the old order. Monarch were beginning to realize that the cycle of revolution and repression could only be ended by granting convention to the liberal nationalist revolutionist. अब क्या हो रहा था कि 1848 में जो भी रेवोल्यूशन हुआ उससे मोनार्क ये समझ गए थे कि अभी तो हम बहुत पावर में थे, हमने मिल करके रेवोल्यूशन को रोक दिया, लेकिन अगर साइकिल इसी तरीके से रेवोल्यूशन का चलता रहा तो एक टाइम ऐसा आएगा कि हमें लोग उठा करके फेंक देंगे और हमारे हाथ कुछ भी नहीं लगेगा। तो ये बातें, ये जो इम्पैक्ट था 1848 का वो इन पर पड़ा और ये बातें वो समझ में आने लगी उनको।
तो वो करने क्या लगे, तो वो करने लगे hence in the year after 1848 the autocratic monarchy of Central and Eastern Europe began to introduce the change that had already taken place in Western Europe before 1815। अब क्या हुआ कि 1848 के बाद जब लोगों ने इस बात को समझा तो उन्होंने क्या करने लगा कि जो सेंट्रल पार्ट था और जो ईस्टर्न पार्ट था, ठीक है, वेस्टर्न पार्ट तो काफ़ी कह सकते हो कि अच्छा होता जा रहा था, ठीक है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही थी, लेकिन सेंटर और ईस्टर्न पार्ट था वहाँ पे अभी भी मोनार्की रिस्टोर थी। तो उन्होंने देखा कि अगर रिवॉल्ट लगातार हुआ तो वही हालत हो जाएगी जो लुई सिक्सटीन की हुई थी। तो इस बात को समझते हुए उन्होंने धीरे-धीरे चीज़ों को ढीला छोड़ना शुरू किया, यानी सभी को क्या कह सकते हो थोड़ा-थोड़ा फ्रीडम देना शुरू किया। Thus serfdom and bonded labour were abolished both the Habsburg dominance and in Russia. तो जो भी ईस्टर्न और सेंटर पार्ट के जो भी देश थे उन्होंने, ठीक है, जो भी एम्पायर्स थे वहाँ के, उन्होंने बताया था ना कि वहाँ पे जो भी, अ, कह, कह सकते हो खेती जो होती थी वहाँ पे पीजेंट्स और सॉरी सर्फडम और बॉन्डेड लेबर वाली सिचुएशन हुआ करती थी। तो वहाँ के जो भी हैब्सबर्ग एम्पायर जो था और जो आपका रसिया था, उन लोगों ने धीरे-धीरे वहाँ पे कह सकते हो कि छूट देनी शुरू की और वहाँ पे उन्होंने अबॉलिश्ड कर दिया सर्फडम और बॉन्डेड लेबर्स को। और आगे उन्होंने क्या किया, the Habsburg rule granted more autonomy to the Habsburg in 1867। और क्या किया उन्होंने, काफ़ी और चीज़ें भी, काफ़ी रूल्स वगैरह भी ग्रांटेड किए, ठीक है। हैब्सबर्ग एम्पायर जो था वो अभी एक नेशन के तौर पे सामने आएगा, तो उन्होंने काफ़ी चीज़ों को ग्रांट कर लिया 1867 तक, मतलब काफ़ी फ्रीडम वहाँ पे उन्होंने दे दी। ठीक बच्चों, तो यहाँ पे जो हमारा द revolt of the rebels था, जो ब्रॉड टॉपिक था, वो यहाँ पे पूरा होता है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे द मेकिंग ऑफ जर्मनी, ठीक है, जर्मनी कैसे आज़ाद होता है, कैसे एक जर्मनी नेशन के तौर पे आता है, इन सारी बातों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो I hope बच्चों यहाँ तक आपको कहानी समझ में आई होगी। एक बार एक रिकैप ले लेते हैं पूरी स्टोरी का जो अभी अब तक हम लोगों ने पढ़ा। क्या पढ़ा कि पीजेंट, फ्रांस के पीजेंट ने क्या किया है, रेवोल्यूशन किया। तो when France sneezes rest of Europe catches cold, यानी फ्रांस को सर्दी हुई तो पूरे, ठीक है, छींक आती है तो पूरे यूरोप में सर्दी फैल जाती है। तो क्या हुआ, पीजेंट्स को रिवॉल्ट करते हुए लिबरल्स ने देखा, तो लिबरल्स के मन में भी आया कि हमें भी रिवॉल्ट करना चाहिए, एक नेशन कंट्री हमें बनानी चाहिए। उनकी आइडियोलॉजी ने उन्हें कौंधा, जिसको लेकर के उन्होंने रिवॉल्ट किया। उनका चाह, वो चाहते थे कि एक पार्लियामेंट हो, कॉन्स्टिट्यूशन हो, कॉन्स्टिट्यूशन और इक्वल राइट्स हो, सभी को इक्वल, इक्वल ट्रीट किया जाए। ये बातों को लेकर के वो चल रहे थे, तो इसके लिए उन्होंने रिवॉल्ट किया। जिसमें हम लोग जर्मनी का केस पढ़ रहे थे। जर्मनी में जो भी लिबरल्स थे वो इस बात को लेकर के, इस सोच को लेकर के वो फ्रैंकफर्ट चर्च में सारे मिडिल क्लास क्या होते हैं, फ्रैंकफर्ट सिटी के सेंट पॉल चर्च वो इकट्ठा होते हैं। वहाँ पे all German national assembly create की जाती है, जिसमें 831 पीपल इलेक्ट होते हैं और वो कहाँ पहुँचते हैं, पर्शियन एम्पायर के किंग फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के पास कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पे काम कीजिए। लेकिन फ्रेडरिक विलियम फोर्थ बाकी के मोनार्क के साथ मिलकर के ट्रूप्स वगैरह को भेज करके उस ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को क्या कर देता है, ख़त्म कर देता है। और इनके ख़त्म होने के पीछे का रीज़न क्या था, एरिस्टोक्रेट्स ने सपोर्ट नहीं किया। क्यों सपोर्ट करेंगे भाई, उनकी प्रिविलेजेस खत्म हो जाएंगी। मिलिट्री जो कि फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के कंट्रोल में थी, उन्होंने भी सपोर्ट नहीं किया। और एक ब्रॉड हिस्सा जो था पीजेंट्स का, उन्होंने भी सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि मिडल जो ऑल नेशनल असेंबली थी उसमें जितने भी पर्पस इंक्लूड किए गए थे वो सारे मिडल क्लास के थे, बाकी पीजेंट्स और लेस प्रॉस्परस लोगों के नहीं थे। इस वजह से उस लेस प्रॉस्परस लोगों का भी सपोर्ट वहाँ पे नहीं मिल पाया। वुमेन्स का भी सपोर्ट वहाँ पे कम देखने को मिला, क्योंकि वुमेन्स बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करती थी, लेकिन उन्हें कहीं पर भी राइट्स नहीं मिलते थे। सेंट पाउल चर्च में भी यही हुआ था कि उन्हें विजिटर गैलरी में ऑब्जर्व करने के लिए केवल खड़ा कर दिया गया और उन्हें कोई भी वोटिंग राइट्स नहीं दी गई। तो इन तरीके के इन लोगों के सपोर्ट ना मिलने की वजह से ऑल नेशनल असेंबली जो थी वो क्या कर दी जाती है, डिस्ट्रॉय कर दी जाती है। किसके द्वारा? फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के द्वारा। लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ता है। जो आपके सेंटर और ईस्टर्न पार्ट के जो देश थे उनको ये बात समझ में आती है कि अभी तो हम बहुत पावर में थे, हमने इसलिए रोक दिया, लेकिन अगर आगे चल के हम इन्हें नहीं रोक पाएंगे अगर साइकिल इसी तरीके का रेवोल्यूशन का चलता रहा। तो उन्होंने धीरे धीरे सर्फडम, बॉन्डेड लेबर और भी बहुत सी जो भी छूट होती थी वो उन्होंने देना, फ्रीडम देना शुरू कर दी, ताकि लोग उन्हें उठा करके फेंके नहीं। ठीक बच्चों, I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। तो बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग पढ़ेंगे द मेकिंग ऑफ जर्मनी। जर्मनी को हम यूनिफाइड कराएंगे, ठीक है, और वहाँ पे उसे एक नेशन कंट्री के तौर पे इमरजेंस में लाएंगे। तो बच्चों आज की वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरीके से जुड़े रहें और पढ़ते रहें। Thank you so much.